नमस्कार दोस्तों, Vidya Vision Institute में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हिमांशु और इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 6.3 क्वेश्चन नंबर 7। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 7 बहुत ही इजी है। अब देखिए इसमें कह रहा है in given figure altitude A D and C E of triangle A B C intersect each other at point P. तो चलिए सबसे पहले इसकी हम फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पर यह है ट्रायंगल, ट्रायंगल ए बी सी। अब यहाँ पर ये एक अल्टीट्यूड है पॉइंट डी से और ये एक अल्टीट्यूड है पॉइंट ई से, और ये दोनों अल्टीट्यूड एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट पी पे। तो अब हमें ये प्रूव करना है triangle A E P similar to C D P, और इस तरीके से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कई ट्रायंगल हैं। एक देखिए, एक ये ट्रायंगल है ए बी सी, एक ट्रायंगल है ए पी ई, एक ट्रायंगल है ए ई सी, बहुत सारे triangles हैं। और इन सब triangles में से हमें ये प्रूव करना है कि ये सारे triangles सिमिलर होंगे। तो चलिए एक एक करके इनको सॉल्व कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए फर्स्ट पार्ट में ट्रायंगल ए ई पी और ट्रायंगल सी डी पी, यहाँ पे देखिए यह है ट्रायंगल ए ई पी और यह है ट्रायंगल सी डी पी। इन दोनों triangles को आप देखिए, यहां पर एंगल ए ई पी, ये देखिए ये है एंगल ए ई पी, ये एंगल 90 डिग्री का होगा, is equal to angle C D P. ये देखिए ये है एंगल सी डी पी, ये भी एंगल 90 डिग्री का है, ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर होंगे। एंड एंगल ए पी ई, दोस्तों ये है एंगल ए पी ई, ये angle, angle C P D, that means this angle, angle C P D इस एंगल के बराबर होगा। और ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल्स होंगे। अब देखिए इन दोनों triangles में ये एंगल और ये एंगल आपस में बराबर है और ये एंगल और ये एंगल आपस में बराबर है। दोनों triangles में दो एंगल्स आपस में बराबर हैं, देयरफॉर ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे। Therefore triangle A E P is similar to triangle C D P. ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे by double S similarity criterion. और दोस्तों देखिए यही हमको प्रूफ करना था। ठीक है, अब इसका फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब इसका सेकंड पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। अब सेकंड पार्ट में देखिए ट्रायंगल ए बी डी, दोस्तों यह है triangle A B D and triangle C B E, यह है ट्रायंगल सी बी ई। इन दोनों triangles को देखिए, इन दोनों triangles में ये देखिए, ये मैंने अलग अलग करके दिखा दिए ताकि कंफ्यूजन ना हो।
अब इन दोनों triangles में एंगल ए डी बी, ये एंगल, ये एंगल 90 डिग्री का होगा क्योंकि ये एक एल्टीट्यूड है, is equal to angle C E B. दोस्तों ये एंगल सी ई बी, ये एंगल ये भी 90 डिग्री का होगा क्योंकि ये भी एल्टीट्यूड है। अब इन दोनों triangles में देखिए एंगल बी जो है वो कॉमन है, एंगल ए बी डी, यहां पर देखिए angle A B D is equal to angle C B E. यहां पे देखिए ये एंगल, ये एंगल दोनों triangles में कॉमन है। अब देखिए दोनों triangles में ये एंगल और ये एंगल बराबर है और ये एंगल दोनों triangles में कॉमन है, तो ये दोनों ट्रायंगल जो होंगे वो आपस में सिमिलर होंगे। Therefore triangle A B D is similar to triangle C B E by double A similarity criterion. और दोस्तों यही हमको प्रूफ करना था। देखा दोस्तों दो दो लाइन के क्वेश्चंस हैं, बहुत ही इजी हैं। चलिए अब इसका थर्ड पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए थर्ड पार्ट में यहाँ पर ट्रायंगल ए ई पी और ट्रायंगल ए डी बी को सिमिलर प्रूव करना है। तो यहाँ पर यह है ट्रायंगल ए ई पी और यह है ट्रायंगल ए डी बी। इन दोनों triangles में देखिए, इन दोनों triangles में angle A E P is equal to angle A D B. यहाँ पर देखिए ये एंगल 90 डिग्री का है और ये एंगल ये भी 90 डिग्री का है क्योंकि ये दोनों एल्टीट्यूड है। चलिए अब इन दोनों triangles में एंगल ए आपस में कॉमन है। यहां पर देखिए angle P A E, that means this angle is equal to angle D A B, that means again this angle. दोनों triangles में ये एंगल कॉमन है, दोनों triangles में दो एंगल्स बराबर हैं, तो ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे by double A similarity criterion. और दोस्तों यही हमको प्रूफ करना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब इसका फोर्थ पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। फोर्थ पार्ट में है ट्रायंगल पी डी सी और ट्रायंगल बी ई सी। यहाँ पे देखिए ट्रायंगल पी डी सी, ये है triangle P D C and triangle B E C, ये है ट्रायंगल बी ई सी। इन दोनों triangles को ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे देखिए एंगल पी डी सी, दोस्तों ये है एंगल पी डी सी, ये एंगल 90 डिग्री का है और एंगल बी ई सी, दोस्तों ये है एंगल बी ई सी, ये भी 90 डिग्री का है, दिया हुआ है, दोनों एल्टीट्यूड है। And angle P C D is equal to angle B C E, दोनों triangles में एंगल सी जो है वो कॉमन है।
Therefore similarly ये दोनों triangles भी आपस में सिमिलर होंगे by double A similarity criterion. ठीक है, और दोस्तों यही हमको प्रूफ करना था and hence our question is solved.